कि देश के मुख्या होने के नाते प्रधान मंत्री सदन में आए अपनी बात रखे अपनी संवेदना प्रकट करे और उस पर सारे पार्टी समर्थन दे और मनिपूर को एक संदेश जाए कि इस दुख की गड़ी में पूरा सदन मनिपूर के साथ है हम मनिपूर में शांती चा थी ये हमारी अपेक्षा थी लेकिन अफसोस की बात है कि ऐसा नहीं हुआ प्रधान मंत्री महोदे ने एक मौनवरत लिया कि सदन में ना लोकसभा में कुछ बोलेंगे ना राज्यसभा में कुछ बोलेंगे और इसलिए अध्यक्ष महोदे ये नौबत आनी पड़ी कि हम अविश्वास प्रस्ताफ के द्वारा प्रधान मंत्री महोदी जी का मौनवरत हम तोड़ना चाहते हैं कि आज तक वो मनिपूर क्यों नहीं गए राहूल जी गए इंडिया अलाइंस के विवेंट पार्टी जी गए गरह मंत्री जी गए एमोएस होंब गए परदेश के मुख्या होने के नाते प्रधान मंत्री मोदी जी क्यों नहीं गए ये है सवाल पहला सवाल दूसरा कि लगभख अस्ती दिन क्यों लगे प्रधान मंत्री मोदी जी को मनिपूर पे कुछ बोले के लिए और जब बोले तो सिर्फ 30 सेकेंड के लिए बोले और उसके पस्चात आज तक भी प्रधान मंत्री मोदी जी के तरफ से ना कोई संबेदना का शब्द ना कोई शांती की याचना मंत्री मंदल बोल रहे हैं कि हम बोलेंगे हम बोलेंगे आप बोलें आपको किसी नहीं रोका लेकिन प्रधान मंत्री मोदी जी एक प्रधान मंत्री होने के नाते उनके शब्दों में जो महत्व है वो किसी मंत्री के शब्दों में नहीं है माब कीजिए प्रधान मंत्री मोधी जी अगर प्रधान मंत्री होने के नाते एक सांती की पहल करें उस कदम में जो ताकत है वो किसी मंत्री या किसी सांसर्प में वो ताकत नहीं है प्रधान मंत्री जी ने आज तक मनिपूर के मुख्यमंत्री को बर्खास क्यों नहीं किया आपने गुजरात में जब निर्वाचन आए गुजरात में जब आपको अपनी राजनीती कड़नी थी तो गुजरात में मुख्यमंत्री बदल दिये एक बार नहीं दो बार उत्राखंड में निर्वा अच्छन आपने से पहले आप मुख्यों मंत्री को बदला मनिपूर के मुख्यों मंत्री में ऐसा क्या आपने विशेश आपका आशिरवाद आप दे रहे हैं जुन्हों ने खुद कबूल किया है कि आज मेरे कारण एक इंटेलिजेंस फेलियर हुआ है ये तीन सवाल हैं सर औ क्यूं मौन हैं शायद उस प्रशन का उत्तर भी तीन हैं